तो बच्चों, vidhya devi online online classes में आपका हार्दिक स्वागत है। तो अब अपनी प्रश्नावली पाँच की जो विविध है वो भी समाप्त हो गई। अब हमें उसके कुछ उदाहरण हैं अपने पास में, एक दो उदाहरण, चार उदाहरण, पाँच उदाहरण जो भी बैठते हैं कठिन कठिन, उन उदाहरणों को एक बार मैं करा देता हूँ। तो इसमें उदाहरण नंबर चलता है अपना बीसवा, लास्ट का उदाहरण है उदाहरण बीस। तो उदाहरण नंबर बीस में दे रखा है कि अपने पास में एक सीढ़ी है जिसको ग्रामीण भाषा में नसैनी बोलते हैं। तो इस तरीका से सीढ़ी बनी हुई है अपने पास में, वो नीचे से ऊपर की तरफ सकड़ी होती है। तो ये जो नीचे ही नीचे का डंडा है, ये डंडा उसका 45 सेंटीमीटर का है और इस सीढ़ी में जो ऊपर ऊपर का डंडा है वो है 25 सेंटीमीटर का। वो कितना है उसमें 25 सेंटीमीटर का डंडा है। और इस सीढ़ी की जो टोटल ऊंचाई है वो दे रखी है 2.5 मीटर। अब इसमें इस तरीका से इसमें डंडे लगे हुए हैं इस सीढ़ी में। तो दो डंडों के जो बीच की दूरी है वो 25 सेंटीमीटर है। कितनी है? 25 सेंटीमीटर। दो डंडों के बीच की दूरी जो है वो 25 सेंटीमीटर की है। तो इस तरीका से इस सीढ़ी में लगने वाले डंडों की कुल लंबाई हमें क्या करनी है, ज्ञात करनी है। तो दोबारा से एक बार समझ लो कि अपने पास में एक सीढ़ी दे रखी है जिसमें जो निचला डंडा है, जो सबसे ज़्यादा लंबाई उस डंडे की वो दे रखी है उसमें कितनी, 45 सेंटीमीटर। और यहाँ पे जो सबसे ऊंचा, सबसे ऊपर वाला जो डंडा है उसकी लंबाई दे रखी है 25 सेंटीमीटर। तो नसैनी की या सीढ़ी की जो टोटल लंबाई है, ऊंचाई है, वो दे रखी है उसमें 2.5 मीटर। और दो डंडों के, यानी प्रत्येक डंडे के बीच में, यानी दो डंडों के बीच की जो दूरी है हमेशा ऊपर तक रहेगी, वो दे रखी है उसमें 25 सेंटीमीटर। तो इस तरीका से सीढ़ी में लगने वाले डंडों की कुल लंबाई हमें ज्ञात करनी है कि इसमें कितने सेंटीमीटर का, यानी हमें एक डंडा चाहिए, उसकी टोटल लंबाई उसमें से काट काट के जो सीढ़ी बनाई थी, तो उसकी हमें टोटल डंडों की क्या निकालनी है, लंबाई निकालनी है। तो इसके लिए सबसे पहले यहाँ पर एपी बनाएंगे, सीढ़ी के अनुसार एपी बनानी है। तो सबसे पहला जो डंडा है वो 45 सेंटीमीटर का है, तो प्रथम पद आ गया उसमें 45 डॉट डॉट, बीच के डंडे दे नहीं रखे, बीच के जो डंडे हैं उनकी लंबाई नहीं दे रखी है, अंतिम डंडे की लंबाई दे रखी है, वो है उसकी कितनी, 25 सेंटीमीटर।
तो प्रथम पद दे रखा है और उसमें क्या दे रखा है? अंतिम पद। तो सबसे पहले यहाँ पे ए बराबर लिख लेते हैं कितना? 45 और अंतिम पद दे रखा है ए एन बराबर कितना? 25 सेंटीमीटर। अब हमें इन डंडों की लंबाई का योग चाहिए। अब अपने पास में योग के दो सूत्र हैं। योग के अपने पास में सूत्र कितने हैं? दो। तो एक तो है उसमें एस एन बराबर एन बटे टू बड़ा टू ए प्लस कोष्टक में एन माइनस ए कोष्टक बंद डी और बड़ा कोष्टक बंद। एक तो ये बड़ा वाला सूत्र है योग का, और एक और है उसका S N is equal to N बटे टू कोष्टक में ए प्लस ए एन, प्रथम पद प्लस अंतिम पद। तो इन दोनों सूत्रों से हमें इन डंडों की लंबाई का योग निकालना है। कहने का मतलब है पहले डंडे की लंबाई 45 सेंटीमीटर, अंतिम डंडे की लंबाई 25 सेंटीमीटर। तो इनके बीच में जितने भी डंडे हैं उन सभी डंडों की लंबाई का हमें योग चाहिए। क्या चाहिए हमें? योग। तो अब योग के लिए ये दो सूत्र हैं अपने पास में। अगर इस सूत्र को लगाएंगे तो प्रथम पद चाहिए और अंतिम पद चाहिए और पदों की संख्या चाहिए, जो हम इसमें से डी ज्ञात नहीं कर सकते क्योंकि हमें पता है पहला डंडा और अंतिम डंडा है। अब हमें चलो ये काम नहीं आएगा ये सूत्र, तो इस इसे काम ले लेते हैं। प्रथम पद है दे रखा है कितना? 45। अंतिम पद है कितना दे रखा है? 25। केवल हमें पदों की संख्या यानी डंडों की संख्या निकालनी है। अब डंडों की जब संख्या आ जाएगी तो हम उन डंडों की लंबाई का क्या निकाल लेंगे? योग निकाल लेंगे टोटल। तो अब हमें इस सवाल के अंदर एन का मान ढूंढना है। क्या ढूंढना है? एन का मान ढूंढना है, यानी डंडों की लंबाई, डंडों की संख्या। तो इसके लिए देखो प्रथम पद है, अंतिम पद है। अब यहाँ पे सवाल में देखना है। देखो टोटल जो सीढ़ी की ऊंचाई है वो 2.5 मीटर है और प्रत्येक डंडे के बीच में, दो डंडों के बीच की जो दूरी रख, रखनी है हमेशा, वो कितनी ऊंचाई पर रखनी है? 25 सेंटीमीटर, फिर 25 सेंटीमीटर, फिर 25 सेंटीमीटर के हिसाब से। तो इसके सबसे पहले हमें मीटर के क्या बनाने? सेंटीमीटर बनाने। उसके बाद में फिर उसमें हमें किसका भाग देना है? 25 का। तो डंडों की कहा जाएगी? संख्या आ जाएगी। अब देखते हैं यहाँ पे, जैसे यहाँ से हम यहाँ तक बढ़े तो पहले पहला जो डंडा होगा यहाँ पे लगेगा, वो कितनी ऊंचाई पर लगेगा? 25 सेंटीमीटर। तो यहाँ जीरो ऊंचाई है उसकी, यहाँ पे ऊंचाई क्या है? जीरो। तो यहाँ पे 25 सेंटीमीटर है, तो 25 सेंटीमीटर की ऊंचाई पर पहला डंडा लगेगा। तो एक डंडा उसमें अतिरिक्त रहेगा नीचे का। तो यहाँ समझाऊंगा बोर्ड पे। तो सबसे पहले यहाँ पे हमें निकालनी है डंडों की संख्या, डंडों की संख्या। तो सबसे पहले यहाँ पे 2.5 मीटर, इसके यहीं पे क्या बना लेते हैं, सेंटीमीटर, तो कितने हो जाएंगे 250 सेंटीमीटर, 250 सेंटीमीटर बन गए। बजाय इसके इधर देख लेते हैं कि यहाँ पर टोटल ऊंचाई कितनी है उसकी, 2.5 मीटर, और इसके सेंटीमीटर बनाने हमें तो कितने हो गए 250 सेंटीमीटर। अब टोटल सब, ये इस सीढ़ी की ऊंचाई है 250 सेंटीमीटर और दो डंडों के बीच की दूरी 25 25 25 25, तो इसमें 25 का भाग दे दे, डंडों की क्या आ जाएगी संख्या। तो यानी कि यहाँ पर डंडों की संख्या बराबर 250 में किस कितने का भाग देंगे, 25 का प्लस एक डंडा उसमें अतिरिक्त रहेगा। अब वो एक डंडा अतिरिक्त कैसे रहेगा, देखो यहाँ ऊंचाई क्या है, सीढ़ी की ऊंचाई इस जगह पे क्या है, जीरो, और यहां से जीरो पे से हम ऊंचाई चलेंगे 25 सेंटीमीटर की, तो इस जगह पे जाके एक डंडा लगेगा, एक दो तीन चार पांच, इस तरीका से डंडा लगेंगे। तो ये जो नीचे नीचे का डंडा है वो उस 250 में 25 का भाग देंगे, यानी टोटल डंडों की संख्या कितनी आई, 10। 10 तो यहां से आएंगे ऊपर, तो ये जो नीचे का डंडा है वो अतिरिक्त डंडा लगेगा उसमें। तो यहाँ पे 250 बटे पच्चीस प्लस एक, यानी इसमें भाग देंगे 10 प्लस एक बराबर टोटल डंडों की संख्या कितनी हो गई, 11। एक बार और समझ लो इस जगह को कि यही महत्वपूर्ण है इस जगह पे डंडों की संख्या ज्ञात करने के लिए। तो देखो यहाँ पे, यहाँ पे जी ऊंचाई क्या रहेगी, जीरो। यहाँ से हम यहाँ पर डंडा लगाएंगे तो 25 सेंटीमीटर ऊंचाई पर एक डंडा, 50 पे दो, 75 पे तीन, 100 पे कितना चार, 125 पे पाँच, इस तरीका से ढाई सौ में 10 डंडे तो यहाँ पर लग गए। और सीढ़ी में हमें दिख, दिखा हुआ दे, दे रखा है कि जो नीचे दे रखा है वो डंडा वो अतिरिक्त है, उन 10 डंडों के अतिरिक्त डंडा है। तो ये डंडा कितना हो गया 11, तो एक इसमें हमने अलग से जोड़ा है, तो 10 प्लस एक यानी कि डंडों की संख्या कितनी हो गई 11। अब हमें इन 11 डंडों का योग निकालना है, तो यहां लिखेंगे 11 डंडों का योग, कोष्टक में S N is equal to N बटे टू, कोष्टक में ए प्लस ए एन।
तो डंडों की संख्या कितनी? ग्यारह बटे कितना? दो। प्रथम पद पैंतालीस, अंतिम पद पच्चीस। तो ग्यारह बटे कितना? दो गुणा दोनों को जोड़ो टोटल सत्तर। दो से सत्तर काटेंगे पैंतीस, ग्यारह पंजे पचपन को पाँच हासिल लगी तीन, हासिल लगी पाँच, ग्यारह तीन तैतीस और पाँच कितने हो गए? अड़तीस। तो टोटल डंडों की जो लंबाई है वो कितनी आएगी? तीन सौ पिचासी सेंटीमीटर। देखो एपी पहला पद दे रखा है पैंतालीस, डॉट डॉट, अंतिम पद दे रखा है पच्चीस, यानी जो सीढ़ी जो बनी हुई है उसमें पहले डंडे की लंबाई पैंतालीस, अंतिम डंडे की लंबाई पच्चीस, और टोटल सीढ़ी की ऊंचाई दे रखी है 2.5 मीटर, यानी कि 250 सेंटीमीटर। अब दो डंडों के बीच की जो दूरी रखनी है हमेशा वो 25 सेंटीमीटर पर रखनी है, तो पहला डंडा यहाँ आएगा 25 सेंटीमीटर की ऊंचाई पर, दूसरा यहाँ आएगा 50 पे, पिचहत्तर, सौ, एक सौ पच्चीस। तो इस तरीका से ढाई सौ में यहाँ से ऊपर लगने वाले डंडे कितने हो गए? दस। तो ये डंडा जो है नीचे का वो एक्स्ट्रा है, वो ग्यारहवां डंडा है, तो दस ये हो गए प्लस एक तो ग्यारह हो गए। तो हमें ग्यारह डंडों का क्या निकालना है? योग। तो इस तरीका से बच्चों इस सवाल को नोट कर लो। तो अगला चलता है उसमें उदाहरण नंबर सत्रह। उदाहरण नंबर सत्रह। देखो बच्चों एक बार फिर दोबारा सुन लो, उन उदाहरणों को बता रहा हूं जो इस प्रश्नावली में, जो मैंने पहले प्रश्नावलियों में नहीं आए, थोड़े से अलग हैं, कठिन हैं, ठीक है ना। तो उसमें पहले जो मैंने बताया था उदाहरण नंबर बीसवा बताया था, फिर उसके बाद में उन्नीस, अठारह, ये थोड़े सरल थे जो पहले बता चुका हूं उन सवालों को। अब है सत्रहवां उदाहरण। तो सत्रहवें उदाहरण में दे रखा है कि एपी के सात पदों का योग दे रखा है उनचास। एपी के कितने पदों का योग? सात पदों का योग बराबर दे रखा है उनचास, और सत्रह पदों का योग दे रखा है दो सौ नवासी। तो यानी दो दो चीज दे रखी है, एक तो सात पदों का योग उनचास, एक सत्रह पदों का योग दो सौ नवासी। तो हमें एन पदों का योग ज्ञात करना है। तो हमें क्या ज्ञात करना है? एन पदों का योग। तो सबसे पहले हमें एपी के सात पदों का योग कोष्टक में एस एन बराबर, यानी यहाँ दे रखा है उनचास। एपी के सात पदों का योग, कितने पदों का योग? सात पदों का योग। तो एन का मान सात दे रखा है और योग का हमें सूत्र लगाना है, तो इस जगह पे हम सात पदों के योग का सूत्र लगाते हैं। तो सबसे पहले चूंकि एन का मान सात रहेगा, बटे कितना? दो, बड़ा कोष्टक टू ए प्लस कोष्टक में सात माइनस एक, कोष्टक बंद डी, बड़ा कोष्टक बंद बराबर कितना दे रखा है? उनचास दे रखा है। एक बार दोबारा, ये मत सोचना यहाँ सातवां पद है, सातवां पद नहीं है। बहुत से बच्चे सोचते हैं सातवां पद है तो ए प्लस छह डी लगा दें, वो गलत हो जाएगा, क्योंकि ये सात पदों का योग है। क्या है? सात पदों का योग है, तो हमें योग का सूत्र लगाना है, ना कि एनवे पद का सूत्र लगाना है, क्योंकि यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है सवाल में कि सात पदों का योग क्या है, सात पदों का योग, तो योग का सूत्र लगाना है यहाँ। तो योग का सूत्र होता है एस एन बराबर एन बटे टू, बड़ा कोष्टक टू ए प्लस कोष्टक में एन माइनस एक कोष्टक बंद डी। तो एन का मान कितना दे रखा है? सात, तो सात बटे दो, बड़ा कोष्टक टू ए प्लस कोष्टक में सात माइनस एक यानी एन माइनस एक कोष्टक बंद डी, बड़ा कोष्टक बंद बराबर टोटल कितना दे रखा है? उनचास। तो अब आगे बढ़ाते हैं इसको। देखो इसमें अंदर डायरेक्ट कर रहा हूं, थोड़ा सा यहाँ पे बोर्ड पे देखना है। सबसे पहले हमने टू ए ले लिया प्लस सात में तो एक गए जब कितने बच्चे? छह, और छह का गुणा डी से करेंगे जब कितने हो गए? छह और डी बराबर यहाँ पे उनचास, सात बटे दो पहले पक्ष में गुणा की स्थिति में, तो उधर की स्थिति में जाएंगे जब भाग में जाएंगे, अगर जो गुणा की है वो भाग में जाएगी और भाग की है वो किस में जाएगी? गुणा में। तो सात कहाँ जाएंगे? बटे में, और दो कहाँ जाएंगे? ऊपर। तो सात से उनचास कट गया कितनी बार? सात बार। तो आगे बढ़ाओ सवाल को, टू ए प्लस छह डी बराबर सात दूनी चौदह, और ये समीकरण हो गया एक। तो पहला समीकरण हमने बना लिया। इसी तरीका से हमें दूसरा समीकरण और बनाना है इसका। तो सात पदों के योग की जगह पे अब की बार दे रखा है सत्रह पदों का योग। तो यहां पे लिखेंगे सत्रह पदों का योग कोष्टक में एस एन बराबर दे रखा है टू एट्टी नाइन, दो सौ नवासी। कितना दे रखा है? दो सौ नवासी दे रखा है। तो सेम डिटो सात की जगह पे कितना लिखना है? सात की जगह पे कितना लिखना है बच्चों? सत्रह। तो सत्रह बटे कितना? दो। बड़ा कोष्टक टू ए प्लस सत्रह माइनस एक कोष्टक बंद डी और बड़ा कोष्टक बंद बराबर दो सौ नवासी। आगे सवाल बढ़ाएँगे, टू ए बचेगा इसमें, ये ले लिया हमने। यहाँ सोलह में से एक, सत्रह में से एक गए जो सोलह, सोलह डी बराबर दो सौ नवासी बटे कितने आएँगे? सत्रह गुणा में कितने जाएँगे? दो। सत्रह से दो सौ नवासी सत्रह बार कट गए। तो इसका जो समीकरण बना है वो टू ए प्लस सोलह डी बराबर सत्रह दूना चौंतीस, समीकरण कितना? दो। इस तरीका से अपने पास में दूसरा समीकरण भी बन गया। अब हम साइड में सवाल को हल कर लेते हैं। एक और लाइन जोड़ लेता हूं नीचे, समीकरण एक को इसके नीचे उतार लो। देखो टू ए प्लस कितना है उसमें? छः डी बराबर कितना दे रखा है उसमें? चौदह, समीकरण कितना? एक। और लाइन खींच के यहाँ चिन्ह बदलने हमें विलोपन विधि से हल करना है। माइनस माइनस माइनस, ये प्लस का ये माइनस का ये कट गए, ये प्लस का और ये माइनस का, तो सोलह में से छह घटाओ कितने बचे? दस डी बराबर चौंतीस में से चौदह घटाओ कितने बचे? बीस। तो कितने आए अपने पास में? दस डी बराबर बीस। तो इधर कर लेते हैं, डी बराबर बीस बटे दस और डी बराबर कितना आ गया अपने पास में? दो आ गया। तो डी का मान कितना आ गया? दो। कंटिन्यूटी डी बराबर बीस बटे दस, कंटिन्यूटी लगाएंगे, डी बराबर कितना आ गया? दो आ गया। अब हमें डी का मान, डी का मान समीकरण एक में या समीकरण दो में रखना है, तो यहां पर लिख देते हैं डी का मान, डी का मान समीकरण एक में रखने पर। तो अब एक में रखना है हमें, किसका मान रखना है? डी का। तो सबसे पहले अपने पास में दो ए प्लस डी का मान कितना है? दो। तो दो का गुणा छह से करेंगे, सीधा कितना आ गया? बारह बराबर चौदह। और यहाँ पे दो ए बराबर चौदह माइनस बारह और ए बराबर दो बटे दो, तो ए का मान कितना आ गया अपने पास में? एक आ गया।
तो डी का मान कितना है? दो, और ए का मान कितना है? एक। अब हमें एन पदों का योग निकालना है। कितने पदों का योग? एन पदों का योग। तो अब यहाँ पे एन पदों का योग निकालना है, तो यहाँ लिखेंगे ए पी के एन पदों का योग कोष्टक में एस एन बराबर। तो यहाँ पे अब सूत्र लगाना है दोबारा से, क्योंकि एन का मान एन ही रखना है, जिसमें ए और डी का मान जमाना है सूत्र के अंदर। तो नीचे ले लेते हैं एन बटे टू कोष्टक में दो गुणा ए का मान एक प्लस एन माइनस एक, और आगे डी का मान कितना दे रखा है? दो, और बड़ा कोष्टक बंद बराबर या एन बटे टू। सॉल्व करेंगे इसको अंदर, दो प्लस टू एन माइनस कितना आ गया? दो। दो से दो काट लियो हमने, और जगह नहीं इसलिए इसी लाइन में हल कर देता हूँ नीचे। जैसे दो से दो कट गया तो एन बटे टू गुणा टू एन आएगा, फिर दोबारा दो से दो कट जाएगा, फिर क्या बचेगा? एन गुणा एन बचेगा, तो एन गुणा एन करेंगे जब क्या आ जाएगा? एन स्क्वायर आ जाएगा इसका आंसर। क्या आ जाएगा? एन स्क्वायर। देखो एक बार, क्योंकि मैंने एक ही लाइन में हल किया है। एन बटे टू कोष्टक में दो plus two n minus two दे रखा है, तो दो प्लस का और दो माइनस का, दो से दो गए। अब कितना बच रहा है अपने पास में? एन बटे टू गुणा दो एन। अब दोबारा से दो से दो कट गया, अब क्या बचा उसमें? एन गुणा एन, और जब एन गुणा एन को करेंगे गुणा तो कहा जाएगा? एन स्क्वायर आ जाएगा। तो एन पदों का जो योग आया है वो एन स्क्वायर आया है। अब इसको देखते हैं कि ये बिल्कुल सही है या गलत। देखो पहले सात पदों का योग कितना दे रखा है? उनचास, और ये आया है एन स्क्वायर। तो सात को मान यहाँ रख दो एन की जगह पे, सात को वर्ग उनचास, ऐसे सत्रह को वर्ग दो सौ नवासी। अब कोई से भी पदों को पूछ सकता है इसमें। तो इस तरीका से अब इस एक बार दोबारा और देखो इस सवाल को। तो सबसे पहले अपने पास में एपी के सात पदों का योग दे रखा है, कितना? उनचास। तो एन को मान कितना है इसमें? सात। तो सात बटे दो टू ए प्लस सात माइनस एक कोष्टक बंद डी बराबर टोटल कितना दे रखा है? उनचास।
अब यहाँ पे हमने दो ए निकाल लियो, प्लस सात में देख गए जब छः डी बराबर उनचास, सात बटे दो उधर गए तो सात नीचे और दो कहाँ गए ऊपर, सात से उनचास काट लिए सात बार। तो क्या आया समीकरण अपना, दो ए प्लस छः डी बराबर चौदह, सात दूनी चौदह, समीकरण एक। इसी प्रकार समीकरण दो, समीकरण एक और दो विलोपन विधि से हल करके हमने ए और डी को मान निकाल लिया, जो कक्षा नाइन्थ से ही समझाते आ रहे हैं विलोपन विधि से, और मैंने पहले भी समझा दिया है बहुपद में। तो इस तरीका से हमने ए और डी का मान निकाल लिया। अब उसके बाद में हमें ए पी के एन पदों का योग चाहिए, जहां पे एन का मान एन ही रखना है, डी का मान कितना रखना है दो और ए का मान कितना है एक, और इस तरीका से हल करके एन पदों का योग जो आया है वो एन स्क्वायर आया है। क्या आया है, एन स्क्वायर। तो एक बार इसको नोट कर लो। हाँ, तो अगला उदाहरण करते हैं, उदाहरण नंबर बारह। हाँ, तो उदाहरण नंबर बारह में दे रखा है कि एपी की तीन संख्याएं, एपी की तीन संख्याएं हैं जिनका योग दे रखा है माइनस तीन और उन तीनों संख्याओं का गुणनफल दे रखा है कितना आठ। तो हमें वो तीनों संख्या ज्ञात करनी है। तो सबसे पहले एपी की कितनी संख्याएं, तीन। पहली शर्त क्या दे रखी है उसमें कि तीनों संख्याओं का योग दे रखा है माइनस तीन और तीनों संख्याओं का गुणनफल दे रखा है कितना आठ। तो हमें इस तरीका से एपी की वे तीनों संख्या क्या करनी है, ज्ञात करनी है। तो सबसे पहले हमें माननी है, माना एपी की तीन संख्याएं, जब इससे पहले मैंने बताया था चार संख्याएं तो उसमें दो माइनस की और दो प्लस की मानी थी। अब इसमें टोटल संख्या कितनी है अपने पास में तीन, तो उसमें से एक, एक तो मान लेते हैं ए माइनस डी और एक मान लेते हैं ए और ए मान लेते हैं ए प्लस डी। इधर एक माइनस की, इधर सेम एक प्लस की और बीच में ए मान ले हमने पहली संख्या। भाई हम यहां से ही तो चालू करें, A, A plus D, A plus दो डी, ए प्लस तीन डी, तो यहां से इधर भी तो चालू कर सके, A minus D, A minus दो डी, ए माइनस तीन डी। तो ये पहली संख्या होती है, मतलब बीच की संख्या।
इधर की प्लस की और इधर की माइनस की। तो हमने क्या कर लिया, तीन संख्याओं में एक माइनस की और एक सेम प्लस की और बीच में ए। इस तरीका से ए पी की हमने तीन संख्या मान ली, जो मैंने पहले डिस्कस करा दिया था। अगर हमें तीन संख्या माननी है तो यही माननी है, और अगर हमें चार संख्या पूछ रहा है तो दो प्लस की और दो काई की माननी है, माइनस की। तो अब क्या कह रहा है पहली शर्त में, प्रश्नानुसार कि इन तीनों संख्याओं का योग दे रखा है माइनस तीन, इन तीनों संख्याओं का योग। तो यहां पर लिख लेते हैं तीनों संख्याओं का योग बराबर माइनस तीन। तो हमें तीनों संख्या जोड़नी है। तो तीनों संख्याओं में पहली संख्या है A minus D plus A plus A plus D बराबर दे रखा है माइनस तीन। अब यहाँ पर डी से डी कट गया तो अपने पास में एक दो तीन, यानी कि तीन ए आ गया, बराबर दे रखा है माइनस तीन, तीन ए बराबर माइनस तीन और ए बराबर माइनस तीन बटे तीन और आगे ए बराबर माइनस एक। तो ए का मान ढूंढ लिया हमने, माइनस एक आ गया। अब दूसरी शर्त और दे रखी है इसमें, ये तो पहली शर्त थी कि तीनों संख्याओं का योग माइनस तीन है। अब दूसरी शर्त क्या दे रखी है कि इन तीनों संख्याओं का गुणनफल कितना दे रखा है, आठ। तो हमें यहाँ पे तीनों संख्याओं का गुणनफल करना है। चूंकि पहली संख्या क्या है, ए माइनस डी, दूसरी संख्या ए और तीसरी संख्या दे रखी है उसमें ए प्लस डी बराबर दे रखा है माइनस आठ। ये तीनों संख्या हमें गुणा की स्थिति में रख दी है, कोष्टक में है तो वे गुणा में है, तो ये तीनों संख्या हमने किस में रख दी, गुणा में। अब क्या है, ये दोनों समान संख्या हैं, इन दोनों का गुणा कर लेते हैं। ए माइनस बी और ए प्लस बी, यानी ए माइनस बी और ए प्लस बी होता है जब A square minus B square की स्थिति में आता है। सर्वसम्मिका है अपनी, आठवीं क्लास से चलती है। ए प्लस बी और ए माइनस बी बराबर क्या होगा, A square minus B square. तो ए का गुणा ए से करेंगे तो ए स्क्वायर माइनस डी का गुणा डी से करेंगे तो क्या आया, डी स्क्वायर। ये तो इन दोनों का गुणा हो गया। अब हमारे पास में ए बचा हुआ है, बराबर कितना है, आठ। अब हमें इसमें मान जमा देते हैं, किसका, ए का मान।
ए बराबर माइनस एक है, उसका मान इस जगह पे जमा देते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले बड़ा कोष्टक लगाना है। ए का मान दे रखा है अपने पास में माइनस एक, तो माइनस एक का क्या लगाएँगे, स्क्वायर माइनस डी स्क्वायर, कोष्टक बंद, और यहाँ पे कितना आएगा माइनस एक बराबर कितना आठ। अब आगे हल करेंगे, इस जगह पे ले लेते हैं सवाल को, कंटिन्यूटी लगाएँगे। माइनस एक का वर्ग माइनस एक गुणा माइनस एक प्लस एक हो गया, माइनस यहाँ पे डी स्क्वायर है और इसको हमें कोष्टक में लेके यहाँ पे माइनस एक दे रखा है, बराबर कितना हो गया यहाँ पे आठ। अब अभी हमें माइनस एक का गुणा करना है, कंटिन्यूटी माइनस एक का गुणा इससे करेंगे तो माइनस एक minus minus plus D square बराबर कितना हो गया आठ, और माइनस एक है इधर ले जाएँगे तो इसमें आठ में जुड़ जाएँगे तो डी स्क्वायर बराबर हो गए कितने नौ, और यहाँ पे डी बराबर प्लस माइनस के अंडर रूट नौ, और कंटिन्यूटी डी बराबर दे रखा है प्लस माइनस कितना तीन, तो ये अपने पास में डी का मान आ गया। अब हमें एपी की संख्या ज्ञात करनी है, कितनी तीन। तो देखो ए बराबर माइनस एक दे रखा है, यहाँ माइनस एक लिखेंगे एक ही जगह पे, डी का मान एक बार प्लस में लेना है और एक बार डी का मान किसमें लेना है माइनस में। इस तरीका से एपी की यानी एपी जो निकलेगी तीन संख्या उसकी वो दो प्रकार से निकलेंगी। कैसे, एक बार ए का मान माइनस एक और यहाँ डी का मान प्लस में लेना है तीन, और एक बार ए का मान तो माइनस एक ही रहेगा, डी का मान भी माइनस तीन लेना है। तो इस तरीका से दो, दो प्रकार से एपी की तीन संख्या ज्ञात होंगी। तो एक प्रकार से मैं ज्ञात कर देता हूं, अगले तुम देख लेना। तो एपी की तीन संख्या, तो सबसे पहले ए का मान कितना मानना है माइनस एक प्लस कितना रखना है डी का मान तीन, और माइनस एक कॉमा माइनस एक प्लस कितना रखना है यहाँ पे तीन। तो यहाँ पे देखो दोबारा माइनस एक, यहाँ क्या है माइनस कितना हो गया तीन, या माइनस एक ही है, कॉमा माइनस एक प्लस कितना है तीन, तो यहाँ पे माइनस एक और माइनस तीन माइनस कितने हो गए चार, या माइनस एक और तीन में से एक गए यहाँ पे प्लस के कितने दो।
तो इस तरीका से निकलेंगी। और अगर हमें माइनस तीन रखना है तो इसको उल्टा कर देते हैं, दो माइनस एक माइनस चार। तो इस तरीका से ए पी की तीन संख्या हमें ज्ञात करनी है। तो एक बार पुनः दोबारा इस सवाल को और देख लेते हैं, वैसे कई बार करा दिया है। माना ए पी की तीन संख्याएँ, एक माइनस की, एक प्लस की और बीच में मान ले हमने ए, तो एक दो तीन संख्या हो गई। प्रश्नानुसार में तीनों संख्याओं का योग माइनस तीन, तो तीनों संख्या हमने जोड़ दी बराबर माइनस तीन, तो तीन ए बराबर माइनस तीन और ए बराबर माइनस तीन बटे तीन, ए बराबर माइनस एक। तीनों संख्याओं का गुणनफल बराबर कितना है? आठ। ये ए माइनस बी और ए प्लस बी, इन दोनों का तो गुणा कर दिया A square minus D square, और ए अपने पास में है ये बराबर कितना? आठ। अब हमने यहाँ मान रख दें, ए का मान कितना है? माइनस एक, तो माइनस एक का स्क्वायर माइनस डी स्क्वायर और माइनस एक बराबर कितना? आठ। माइनस एक का वर्ग प्लस एक माइनस डी स्क्वायर और कोष्टक में माइनस एक बराबर आठ। अब माइनस एक का गुणा करना है इसमें, माइनस एक का एक से करेंगे माइनस एक और minus minus plus D square का गुणा एक से करेंगे डी स्क्वायर बराबर कितना? आठ। डी स्क्वायर बराबर माइनस एक इधर ले जाएंगे तो आठ में एक जुड़ जाएंगे, डी स्क्वायर बराबर कितने हो गए? नौ, और डी बराबर प्लस माइनस अंडर रूट नौ और डी बराबर प्लस माइनस कितना? तीन। तो एक बार प्लस से करना है और एक बार माइनस से, यानी दो प्रकार से एपी बनानी है हमें, एपी की यानी तीन संख्या ज्ञात करनी है। तो अब ये प्रश्नावली अपनी कंप्लीट रूप से समाप्त हो गई है। तो अब हमें अगली प्रश्नावली चालू करेंगे, वो कल से चालू करेंगे।